नमस्कार दोस्तों, इस video में हम कई महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा करने वाले हैं जो इस बार के बजट से जुड़ी हुई है। इस बार के बजट के आंकड़ों को आधार बनाते हुए इस video में दोस्तों हम व्यवहारिक रूप से राजकोषीय घाटा या अन्य घाटे निकालेंगे। इसके अलावा कई अन्य संकल्पनाओं को सीखने की कोशिश करेंगे, जैसे कि राजस्व प्राप्तियां क्या होती है, पूंजीगत प्राप्तियां क्या होती है, क्या हम ये कह सकते हैं कि राजकोषीय घाटे का जितना स्तर है, प्रतिशत के रूप में नहीं अमाउंट के रूप में जितना स्तर है, क्या उतना ही स्तर बाजार से उधार लेने का होता है। ये सारी बातें हम इस video में सीखेंगे और ये कई लोगों के लिए एक उपयोगी video होगा। मेरा आपसे सुझाव है कि इस video को आप धैर्यपूर्वक देखें और पूरा देखें। तो आइए इसकी शुरुआत करते हैं हम सरकार की Income से। जैसा कि आपको video में दिखाई दे रहा है एक पाई डायग्राम, और इस पाई डायग्राम का टाइटल है Rupee comes from, रुपया आता है। इसका मतलब ये है कि जो सरकार की टोटल Income है, अगर उसको हम एक रुपया मान लें या हम यूं कह दें कि उसको सौ पैसा मान लें, तो अलग-अलग सोर्सेज से उसको Income कैसे प्राप्त हो रही है वो इस पाई डायग्राम में दिखाया गया है दोस्तों। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सरकार की कुल Income कितनी है इस बार के बजट के अनुसार। तो देखिए ये आपको एक टेबल नजर आ रहा है जिसका ऊपर जो टाइटल है वो है बजट का सार, अंग्रेजी में बोला गया budget at a glance, right. यहाँ पर <clears throat> Hindi में लिखा हुआ है और ये अंग्रेजी में लिखा हुआ है। हमें सरकार की कुल Income जाननी है दोस्तों इस टेबल में, और ये जो Income है वो बजट 2021-22 के हिसाब से हमें पता लगानी है। तो आपको चार कॉलम इसमें नजर आ रहे हैं, 2019-20 के वास्तविक आंकड़े इसमें दिए हुए हैं। मैं इस टेबल पर फिर से लौट के आऊंगा, आप उसका तनाव नहीं लें, मैं फिर से इसको समझाऊंगा। यह बजट अनुमान है 2020-21 के, यानी जो लास्ट ईयर का बजट था उसके अनुमान है। फिर यहाँ पर उसके संशोधित अनुमान है। हमें इस कॉलम पर अभी काम करना है। यहाँ लिखा हुआ है, ऊपर लिखा हुआ रुपीज करोड़, अंग्रेजी में लिख रखा है इन रुपीज करोड़, और यहाँ लिखा हुआ 2021-2022 बजट अनुमान, अंग्रेजी में है बजट एस्टिमेट्स। अब आप जैस, जैसे जैसे नीचे उतरेंगे इसमें, तो इधर हम देखते हैं सबसे पहले लिखा हुआ राजस्व प्राप्तियां, जो अंग्रेजी में लिखा हुआ रेवेन्यू रिसिप्ट्स। हमें इससे मतलब नहीं है, पूंजी प्राप्तियों से मतलब नहीं, हमें कुल प्राप्तियों से मतलब है। यहाँ आप देखेंगे आठवें नंबर का जो आइटम है यहाँ पर लिखा हुआ कुल प्राप्तियां, राइट, और अंग्रेजी में है टोटल रिसिप्ट्स। ये जो टोटल रिसीट्स है यही सरकार की टोटल Income है। तो देखते हैं सरकार की टोटल Income कितनी नजर आ रही है। तो आप इधर जाएंगे, यहाँ जाएंगे और यहाँ आके देखेंगे, ये जो अमाउंट दिख रही है आपको, ये अमाउंट है जो सरकार एक्सपेक्ट कर रही है 2021-22 के लिए। इसमें सभी प्रकार की Income है।
चाहे वो रेवेन्यू वाली Income हो, कैपिटल वाली Income हो, जैसे हिंदी में लिखा हुआ राजस्व प्राप्तियां, पूंजी प्राप्तियां, इन सबको जोड़ के ये बना हुआ है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है वन प्लस फोर, तो ये ब्रैकेट में लिखा हुआ वन प्लस फोर, तो राजस्व प्राप्तियां वन पर आ रही है, फोर पर पूंजीगत प्राप्तियां आ रही है। आगे मैं फिर से इन पर बातचीत करूंगा, लेकिन आपको मालूम है कि सरकार की कुल Income दो भागों में डिवाइड होती है, एक राजस्व प्राप्तियों के रूप में डिवाइड होती है और एक पूंजीगत प्राप्तियों के रूप में डिवाइड होती है। दोनों को आप जोड़ देते हो तो कुल प्राप्तियां या कुल Income आपको दिखेगी। ये Income है दोस्तों चौंतीस लाख तिरासी हजार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए। ये जो टोटल Income है, अगर आप इसको सौ पैसा मान लेते हैं तो अलग-अलग सोर्सेज से सरकार को Income कैसे प्राप्त हो रही है वो इस पाई डायग्राम में दिखाया गया जो आपके सामने है, Rupee comes from लिखा हुआ है। अब सबसे बड़ी बात है कि ये जो पाई डायग्राम है ये गोलाकार है, तो जब गोलाकार कोई फिगर हमारे सामने बना हुआ हो तो ये प्रश्न खड़ा होता है कि हम इसकी शुरुआत कहाँ से करें, किस पॉइंट से पढ़ना शुरू करें। दोस्तों मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि सरकार की Income में सबसे बढ़िया जो Income होती है उसको हम कहते हैं राजस्व प्राप्तियां, अंग्रेजी में उनको कहते हैं रेवेन्यू रिसीट्स। और सबसे बढ़िया इसको क्यों माना जाता है, क्योंकि ये Income पाने के लिए आपको किसी से कर्जा लेने की जरूरत नहीं। हम कर्ज लेकर भी प्राप्तियां करते हैं। जैसे मान लीजिए मैं किसी से दो लाख रुपए उधार लूं तो वो थोड़ी देर के लिए तो मेरे को Income हो गई, लेकिन उसका सोर्स क्या है, उधार है जिसे मुझे वापस चुकाना पड़ेगा। तो ये वाली Income अच्छी नहीं मानी जाएगी। इसी तरह से दोस्तों हम अपनी संपत्ति बेचकर भी Income प्राप्त कर सकते हैं, वो Income भी अच्छी नहीं मानी जाएगी। तो ऐसी Income अच्छी मानी जाएगी जिसके लिए न तो संपत्ति बेचनी पड़ती हो और न ही किसी से उधार लेना पड़ता हो। ऐसी जो Income होती है उसको तकनीकी भाषा में, सरकार की लैंग्वेज में राजस्व प्राप्तियां कहते हैं और अंग्रेजी में उनको दोस्तों रेवेन्यू रिसीट्स कहते हैं। ये जो रेवेन्यू रिसीट्स है इसमें फिर इसके दो विभाजन होते हैं, टैक्स के रूप में और नॉन टैक्स के रूप में। दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए कि टैक्स जो है एक अनिवार्य भुगतान है और लोगों को करना ही पड़ता है अगर वो टैक्स के दायरे में आ गए। इसके बदले में सरकार को जो भी करदाता होते हैं उनको कोई सर्विस, कोई वस्तु देने की जरूरत नहीं होती है और एनफोर्स कर सकती है लोगों के ऊपर टैक्स को। तो सबसे बढ़िया जो तरीका है सरकार की Income का वो टैक्स है। सबसे पहले आप जाने कि राजस्व प्राप्तियां बेस्ट सोर्स ऑफ Income है और उसमें सबसे बेस्ट कौन है, टैक्स के द्वारा जो Income प्राप्त होती है। इसलिए दोस्तों इस पाई डायग्राम की हम शुरुआत करेंगे टैक्स के द्वारा। तो सबसे पहला जो टैक्स आपको नजर आ रहा है यहाँ पर वह है कॉर्पोरेशन टैक्स, और डायरेक्ट टैक्सेस को सबसे पहले पढ़ा जाता है, तो ये डायरेक्ट टैक्स है। तो कॉर्पोरेशन टैक्स से तेरह पैसा मिलने की उम्मीद है सरकार को दो हज़ार इक्कीस-बाईस में, अगर हम सौ पैसा कुल Income माने तो। फिर चौदह पैसा थोड़ा सा ज्यादा सरकार मान रही है कि Income टैक्स से आएगा, चौदह पैसा Income टैक्स से आएगा, तेरह पैसा निगम कर से आएगा। सीमा शुल्क यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों वो है तीन पैसा इस जगह पर।
और दोस्तों जीएसटी यहाँ पर अलग लिखा हुआ है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स इस जगह पर ये जीएसटी लिखा हुआ है, राइट। तो इसका मतलब सीमा शुल्क अलग दिख रहा है जीएसटी से। तो ये आपको पता होगा कि जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है वो जीएसटी में शामिल नहीं है, केंद्र सरकार उसको अलग से लगाती है। और इसीलिए आपने देखा होगा कि कई वस्तुओं पर, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं पर हमारी सरकार ने कस्टम ड्यूटी को बढ़ाया ताकि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा मिल सके। तो सरकार ने उसको क्यों चेंज कर दिया? अगर वो जीएसटी का पार्ट होती तो जीएसटी काउंसिल निर्णय करती है, न कि केंद्र सरकार निर्णय करती है या राज्य सरकार निर्णय करती है। तो बेसिक कस्टम ड्यूटी अलग है और इसीलिए उससे उसको सरकार ने यहाँ पर दिखाया और तीन पैसा इससे आने की उम्मीद सरकार को नजर आती है 2021-22 के लिए। आगे आते हैं दोस्तों, यहाँ पर केंद्रीय उत्पाद शुल्क आपको दिखेगा, ये आठ पैसा है, सौ पैसे में से आठ पैसा केंद्रीय उत्पाद शुल्क में से आने की उम्मीद है। दोस्तों केंद्रीय उत्पाद शुल्क जीएसटी का पार्ट हो चुका है, ये आपको पता है, लेकिन फिर भी यहाँ पर लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है, ये आपको पता होना चाहिए कि पांच पेट्रोलियम वस्तुओं पर जीएसटी नहीं लगता, वो जीएसटी के दायरे में नहीं है। और ये कहा गया कि भविष्य में जीएसटी परिषद फैसला करेगी कि उन पांच वस्तुओं पर जीएसटी लगाया जाए कि नहीं लगाया जाए। अभी फिलहाल केंद्र अपना एक्साइज लगाता है उन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर। और जैसा कि आपको मेरे एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो कृषि सेस है उस वो जो लगाया गया पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर, तो केंद्र ने कहा कि वो अपना उत्पाद शुल्क कम कर देगा, यानी कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर उत्पाद शुल्क केंद्र लगा रहा है, इस बात से ये पता लगता है। और राज्य अपने स्तर का स्टेट लेवल वेट या सेल्स टैक्स, इन पांचों प्रकार की जो पेट्रोलियम वस्तुएं उन पर वो लगाते हैं, ये जीएसटी का पार्ट नहीं है। तो केंद्र को एक्सपेक्ट है कि जो हम पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर एक्साइज लगाते हैं उससे हमें आठ पैसा Income प्राप्त होगी 2021-22 के लिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं गुड्स एंड सर्विस टैक्स है, जो सीजीएसटी कह सकते हो आप, केंद्र सरकार का जो जीएसटी है, यहाँ पर सिंपल जीएसटी लिखा हुआ है, सीजीएसटी नहीं लिखा हुआ है। तो यहाँ पंद्रह पैसा आने की उम्मीद है केंद्र सरकार को, ये पंद्रह लिखा हुआ है यहाँ पर, तो पंद्रह पैसे आएंगे इस टैक्स से। ओवरऑल दोस्तों अगर आप टैक्स टैक्स को जोड़ लेते हैं, राजस्व प्राप्तियां मैंने कहा दो प्रकार की होती है, टैक्स और नॉन टैक्स। तो दोस्तों ये टैक्स यहाँ आकर खत्म हो जाता है, जीएसटी तक आकर खत्म हो जाता है। तो इन सबको अगर आप जोड़ लेते हो तो हमें 53 पैसा, 53 पैसा मिलेगा टैक्स से Income मिलेगी। 100 पैसे में से 53 पैसा आएगा टैक्स के द्वारा, और उसके बाद नॉन टैक्स जो रेवेन्यू रिसीट्स हैं उनसे आएगा हमें 6 पैसा। तो कुल मिलाकर राजस्व प्राप्तियां हमें होगी सबको, इन सबको मिलाकर 59 पैसा राजस्व प्राप्तियां मिलने की उम्मीद है 2021-22 के लिए। और एक चीज आप ध्यान में रखिए, जो non tax sources of income है इनके बारे में दिखाया नहीं गया इस पाई डायग्राम के अंदर, जबकि हम टैक्स में देख रहे हैं कि अलग अलग टैक्स दिए हुए हैं, लेकिन नॉन टैक्स को डिस्क्राइब नहीं किया गया। तो ये मैं बता दूं आपको कि नॉन टैक्स में कौन सी Income आती है, जैसे कि फीस आती है, सरकार फीस भी वसूलती है, फाइन लेती है, ब्याज लेती है, सरकार को बाहर से अनुदान मिलता वो आता है, प्रॉफिट और डिविडेंड्स आते हैं, लाभांश और मुनाफे इसमें शामिल होते हैं। और ये आपको पता होना चाहिए कि सर्वाधिक Income जो सरकार को नॉन टैक्स में मिलती है वो प्रॉफिट और डिविडेंड से प्राप्त होती है। और जो भी सरकारी उपक्रम या सरकारी संस्थान है जो सरकार को मुनाफा देते हैं उसमें रिजर्व बैंक सबसे ज्यादा मुनाफा देता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ तक राजस्व प्राप्तियां कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद दोस्तों नंबर आता है पूंजीगत प्राप्तियों का। पूंजीगत प्राप्तियों में चार मेजर चीजें होती है। जैसे आप अगर विनिवेश करते हो, अपने सरकारी उपक्रमों की इक्विटी को बेचते हो, इस पर भी मेरा एक video आया हुआ है विनिवेश पर, आप उसको देख सकते हैं। विनिवेश के बारे में अगर आपको विस्तार से समझना है कि माइनॉरिटी सेल क्या है, स्ट्रेटेजिक सेल क्या है, प्राइवेटाइजेशन कब होता है, तो वो video यूट्यूब पर अवेलेबल है और लेटेस्ट में मैंने उसको जारी किया था, आप उसको देख सकते हैं विस्तार के लिए अगर आपको कोई जानकारी प्राप्त करनी है तो। पूंजीगत जो प्राप्तियां होती है, सबसे पहले तो आप उनको ये समझे कि वो क्या होती है। ये प्राप्तियां या तो आपको कर्जा लेने से मिलेगी या फिर आपको संपत्ति बेचने से मिलेगी। तो दोस्तों संपत्ति बेचने का एक तरीका है विनिवेश। इसके अलावा जो राज्य ऋण वापस लौटाते हैं ये भी एक तरह से पूंजीगत प्राप्ति माना जाता है। तो विनिवेश और रिकवरी ऑफ जो लोन करता है सेंट्रल गवर्नमेंट राज्यों से, ये दो चीजें ऐसी है जिनसे कर्जा नहीं होता लेकिन पूंजीगत प्राप्ति होती है। और बाकी क्या है, कर्ज लेता है केंद्र सरकार, बोरोविंग्स लिखा हुआ, और अदर लाइबिलिटीज है। अदर लाइबिलिटीज के अंदर क्या होता है, जो अल्प बचत वाली जमाएं होती है, जो लोग प्रोविडेंट फंड वगैरह के माध्यम से जमा कराते हैं, किसान विकास पत्र के माध्यम से जमा कराते हैं, राष्ट्रीय बचत पत्र के माध्यम से जमा कराते हैं, सुकन्या समृद्धि योजना में जमा कराते हैं। ये जो भी अल्प बचत के रूप में सरकार के पास पैसा जमा होता है उसको अन्य देयताएं कहते हैं, अदर लाइबिलिटीज कहते हैं। और एक रिजर्व बैंक मार्केट से सरकार के लिए उधार लेता है, उसको बोरोविंग्स कहते हैं। तो ये बोरोविंग्स और अदर लाइबिलिटीज एक ही जगह पर लिखी गई है, आप अलग अलग करोगे इनको तो ये दो बन जाएगी। और यहाँ पर नॉन डेट कैपिटल रिसीट एक और लिखा हुआ है, जो पूंजीगत प्राप्तियों का दूसरा you know हिस्सा है, जो कर्ज नहीं पैदा करती है, ऐसी कैपिटल रिसीट्स यहाँ पर है। कर्ज दो ही चीजें पैदा नहीं करती, एक विनिवेश पैदा नहीं करता है, एक रिकवरी ऑफ लोन जो राज्यों से होता है वो नहीं पैदा करता है। तो पांच पैसा सौ में से पांच पैसा यहां से आने की उम्मीद है, और दोस्तों छत्तीस पैसा आने की उम्मीद है सरकार को बोरोविंग और अदर लाइबिलिटीज के माध्यम से। इस तरह से दोस्तों यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है और इन दोनों को आप जोड़ते हो, 36 और 5 को जोड़ते हो तो ये 41 पूरा हो जाता है। 41 और 59 को अगर आप जोड़ते हो तो इससे आपको कंप्लीट 100 पैसा मिल जाता है। इस तरह से दोस्तों आप इस पाई डायग्राम से समझ सकते हो कि केंद्र सरकार की Income कैसे कैसे अलग-अलग सोर्सेज से प्राप्त हो रही है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि सरकार के खर्च के सोर्सेज क्या है, किस तरफ सरकार खर्च कर रही है, कौन-कौन से खर्च के आइटम्स हैं। यहाँ पर भी दोस्तों हम ये मान के चलेंगे कि सरकार का कुल खर्चा 100 पैसा है। और दोस्तों ये ध्यान रखिए कि बजट में टोटल Income और टोटल खर्चे बराबर रहते हैं। आइए मैं दिखाता हूं आपको, थोड़ी देर पहले हमने इस टेबल को देखा था, यहाँ पर कुल प्राप्तियां आपको नजर आ रही है और मैं फिर से दिखा देता हूं आपको। चौंतीस लाख तिरासी हजार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए की कुल प्राप्तियां हमने कंफर्म करी थी। अब आप कुल व्यय देखिए नौवें नंबर का, यहाँ पर लिखा हुआ कुल व्यय, और इसकी सीध में आप इधर जाएंगे तो आपको ये चौंतीस लाख तिरासी हजार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए का व्यय भी नजर आ रहा है। इससे क्या बात सामने आती है कि सरकार की Income और खर्च एक दूसरे के बराबर। कोई भी बजट आप बनाते हो तो आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि बजट में आप खर्च का एक टारगेट फिक्स कर रहे हो तो आपको उतना ही Income के सोर्स भी दिखाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर सवाल ये नहीं कि आप उधार ले रहे हो कि अन्य देयताएं कर रहे हो, सबको मिलाकर आपकी Income बराबर हो जानी चाहिए जो खर्च आप करने वाले हो। तो चौंतीस लाख तिरासी हजार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए का आप खर्च करने वाले हो तो उतनी आपकी Income होनी चाहिए दोस्तों। ये एक साधारण सा गणित है। अगर हम अपनी सिस्टर के लिए कोई शादी का टारगेट करते हैं कि इतना खर्च हम करेंगे, तो हमें देखना पड़ेगा कि हमारी Income कितनी है, हम अपनी बैंक की एफडी वगैरह तुड़वा कर कितना प्राप्त कर सकते हैं, हम दूसरों से उधार कितना ले सकते हैं। अगर हमारा 50 लाख का बजट है शादी में तो हम 50 लाख की Income उधार वगैरह सबको शामिल करते हुए हमें अरेंज करनी पड़ेगी। वही चीज यहाँ पर नजर आ रही है कि एक साल का बजट या इतना जो खर्चा होने वाला है उसकी वो इक्वल होना चाहिए सरकार की Income के, राइट। अदरवाइज तो आप बजट के वो खर्चे नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर दोस्तों खर्च भी उतना ही है जितना कि Income है। अब हम देखते हैं कि खर्च को हम कैसे समझे पाई डायग्राम के माध्यम से। तो आइए हम देखते हैं खर्च की स्थिति को। तो यहाँ पर भी एक पाई डायग्राम बना हुआ है और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि Union Budget 2017-18 में हमने क्या किया था कि पहले एक वर्गीकरण होता था प्लान और नॉन प्लान, योजनागत और गैर योजनागत व्यय का जो एक वर्गीकरण चल रहा था, जो 1987-88 से हमने शुरू किया था। एक समिति थी रंगराजन कमेटी, उनकी सिफारिशों पर हमने इस वर्गीकरण को ड्रॉप कर दिया और उसकी जगह एक नया वर्गीकरण शुरू किया जिसमें हम खर्चों को दो भागों में डिवाइड करते हैं, Scheme Expenditure और ऐसे Expenditure जो स्कीम से नहीं जुड़े हुए हैं, यानी उनको आप Non-Scheme Expenditure कह सकते हो। तो स्कीम जो Expenditure है वो Expenditure किस तरह के होते हैं? दो प्रकार की स्कीमें होती है, एक होती है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स और एक होती है सेंटर सेक्टर स्कीम। अगर आप इन दोनों स्कीमों पर खर्च को जोड़ देते हो तो आपको मिल जाता है टोटल Scheme Expenditure. तो इसका मतलब ये हुआ कि इस पाई डायग्राम की शुरुआत हमें Scheme Expenditure से करनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले दिखेगा सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स, और 100 पैसे में से 9 पैसा सरकार खर्च करना चाहती है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीमों पर। इसके बाद दोस्तों सेंटर सेक्टर स्कीम है, इस पर 13 पैसा खर्च करना चाहती है। इन दोनों को अगर आप जोड़ देते हो तो 22 पैसा खर्च है स्कीम के रूप में, तो इसको हम कहते हैं Scheme Expenditure. इसके बाद जितने भी खर्च हैं उन सबको आप Non-Scheme Expenditure मानेंगे। तो देखते हैं अन्य जो खर्चे हैं यहाँ से आगे स्कीम वाले तो यहाँ तक खत्म हो जाते हैं। इसके बाद आपको ब्याज दिखेगा, इंटरेस्ट पेमेंट्स अंग्रेजी में लिखा हुआ है, 20 पैसा लिखा हुआ है, यानी 100 पैसे में से 20 पैसा केवल ब्याज पर जाना है। और अगर आप देखेंगे इस पूरे डायग्राम को तो आपको सबसे ज्यादा खर्च जो है वो नजर आएगा ब्याज के ऊपर। 20 पैसे के बराबर कोई भी खर्चा नहीं है। डिफेंस भी 8 पैसे के बराबर ही है। 100 पैसे में से 8 पैसा हम डिफेंस पे खर्च कर रहे हैं और 20 पैसा हम ब्याज पे खर्च कर रहे हैं। इस तरह से दोस्तों ये ब्याज हुआ, फिर रक्षा सब्सिडीज को लेकर 9 पैसा हम खर्च कर रहे हैं। वित्त आयोग और अन्य अंतरण, finance commission and other transfer. यहाँ पर एक चीज देखें कि ट्रांसफर वर्ड लिखा हुआ है। ट्रांसफर का मतलब हो, ट्रांसफर्स का मतलब होता है स्थानांतरण भुगतान, जो अनुदान वगैरह के रूप में होते हैं। तो फाइनेंस कमीशन के अनुदान मुख्य रूप से यहाँ पर है, और आपको पता होना चाहिए कि एक आर्टिकल 275, 275 के अंतर्गत फाइनेंस कमीशन वैधानिक अनुदानों का सुझाव देता है। तो वो अनुदान मुख्य रूप से यहाँ पर है 10 पैसे के रूप में, और करों और शुल्कों में जो राज्यों का हिस्सा है वो 16 पैसा है। वैसे दोस्तों आपको ध्यान होना चाहिए कि फाइनेंस कमीशन ने कहा कि 41% हिस्सा केंद्रीय करों का राज्यों को जाना चाहिए, तो वो 41% हिस्सा कर संग्रहण का है। यहाँ पर हम कुल खर्च की बात कर रहे हैं, तो जो 41% हिस्सा बनता है करों के पार्ट के रूप में, वो कुल खर्च का बनता है 16 पैसा। तो आप ये ध्यान रखिए, UPSC पीटी में आपसे ये सवाल भी कर सकते हैं कि केंद्रीय खर्चों का कुल कितना प्रतिशत बनता है जो हम राज्यों को केंद्रीय करों में हिस्सा देते हैं। अगर उसमें 41% ऑप्शन है, एक ऑप्शन 61, सॉरी 16% है, तो आपको 16% को टिक करना जल्दबाजी में आप 41% को टिक मत कर दीजिएगा। प्रश्न को पढ़कर समझे कि उसकी मांग क्या है।
तो दोस्तों इस तरह से ये करोड़ शुल्कों में राज्यों का हिस्सा एक महत्वपूर्ण टाइप की चीज बन जाती है आप लोगों के लिए। बाकी ये पेंशन है, अदर Expenditure में यहाँ पर मुख्य रूप से सैलरी वगैरह है। इन सबको अगर आप जोड़ देते हो तो ये अठहत्तर पैसा 78p बनता है Non-Scheme Expenditure और 22p बनता है Scheme Expenditure. और आपको ये ध्यान रखना है कि सर्वाधिक जो खर्चा है वो इंटरेस्ट पेमेंट पे हो रहा है और Scheme Expenditure को आप देखते हो तो तेरह पैसा सेंट्रल सेक्टर स्कीम पे हो रहा है। तो Scheme Expenditure में सबसे ज्यादा कौन है, ऐसा प्रश्न आता है तो आपको कहना सेंट्रल सेक्टर स्कीम। और नॉन स्कीम में सबसे ज्यादा क्या है तो ब्याज भुगतान। ओवरऑल भी सबसे ज्यादा क्या है तो ब्याज भुगतान। इस तरह से दोस्तों आप ये सरकारी खर्च की नेचर को समझ सकते हो। और इसके बाद दोस्तों हम देखेंगे वो पूरा टेबल जो जिसमें हम प्रैक्टिकली निकालने की कोशिश करेंगे राजकोषीय और अन्य घाटे तथा अन्य बातों को देखेंगे। तो आइए देखते हैं उस टेबल को और उसके माध्यम से हम घाटे वगैरह निकालेंगे इस टेबल को आधार बनाते हुए। थोड़ा मैं ये टेबल आपको समझा देता हूँ किस तरह से टेबल चलता है, आगे भी आप इस चीज को खुद अपने हिसाब से देख सकते हो। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ रेवेन्यू रिसीट्स, अंग्रेजी को फॉलो करेंगे तो हमारे लिए थोड़ा बेहतर होगा दोस्तों। रेवेन्यू रिसीट्स हिंदी यहाँ लिखा हुआ ही है, राजस्व प्राप्तियां। और राजस्व प्राप्तियां दो भागों में डिवाइड होती है, जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको निवेदन किया। टैक्स के रूप में टैक्स रेवेन्यू यहाँ लिखा हुआ है और नॉन टैक्स रेवेन्यू यहाँ लिखा हुआ है। टैक्स रेवेन्यू के नीचे नेट टू सेंटर आपको दिख रहा होगा। इसका मतलब ये होता है कि जो राज्यों का हिस्सा निकाल देने के बाद, जो केंद्रीय करों में राज्यों का हिस्सा फाइनेंस कमीशन जो बताता है उसको हटा देने के बाद जो बचता है वो टैक्स रेवेन्यू यहाँ पर लिखा हुआ है। और हमें फिगर्स में नहीं जाना है दोस्तों, UPSC कभी इस तरह के फिगर्स नहीं पूछती है, केवल कॉन्सेप्ट को समझाऊंगा मैं इस टेबल के माध्यम से। तो रेवेन्यू रिसीट्स दो प्रकार के होते हैं, अभी आप सीख लीजिए। राजस्व प्राप्तियां दो तरह की है, tax revenue, non tax revenue. और डिफाइन मैंने पहले ही कर दिया कि ऐसी प्राप्तियां जिनसे हमारे ऊपर कर्ज नहीं बनता, जिनके कारण हमें संपत्ति बेचनी नहीं पड़ती। दोस्तों टैक्स जो सरकार को मिलता है इसमें संपत्ति बेचने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, टैक्स एक ऑब्लिगेशन भी नहीं है, तो आप ये नहीं कह सकते कि टैक्स एक कर्जा है सरकार के ऊपर दोस्तों। तो ये रेवेन्यू रिसीट्स, और सबसे पहले शुरुआत भी रेवेन्यू रिसीट से ही इस टेबल में हुई। और मैंने आपको शुरू में ही वीडियो में कहा था कि सरकार की जो बेस्ट सोर्स ऑफ Income है वो राजस्व प्राप्तियां हैं, और राजस्व प्राप्तियों में भी सबसे बढ़िया कौन है, टैक्स वाली है। ये राजस्व प्राप्तियां हुई। अब दोस्तों कैपिटल रिसीट्स यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पूंजीगत प्राप्तियां हैं। तो रिकवरी ऑफ लोन मैंने थोड़ी देर पहले कहा, और एक अदर रिसीट्स है। इसमें जो ये अदर रिसीट्स आपको नजर आ रही है ये बेसिकली विनिवेश है, विनिवेश से जो Income प्राप्त होने वाली है। आपको कंफर्म कराने के लिए आपने अखबारों में ये तो पढ़ा होगा कि हमारी सरकार 2021-22 के लिए जो विनिवेश का टारगेट बनाए हुए हैं वो एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का है। वो राशि अगर आप देख लेते हैं तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि ये विनिवेश ही है।
आइए देखते हैं, इसकी सीध में हम इधर जाएंगे सामने, तो ये अमाउंट आपको दिख रहा है एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का 2021-22 के बजट अनुमानों का कॉलम है ये दोस्तों। तो ये विनिवेश है अदर रिसिप्ट्स के रूप में। और बोरोविंग और अदर लाइबिलिटीज, बोरोविंग मैंने आपको बताया था कि रिजर्व बैंक करता है सरकार के लिए मार्केट से, और अदर लाइबिलिटीज में दोस्तों आता है जो लोग पैसा जमा कराते हैं गवर्नमेंट के पास। और ये आपको पता होना चाहिए, भारतीय संविधान कहता है कि लोक लेखा निधि से जुड़ी हुई देयताएं और संचित निधि से जुड़ी हुई देयताएं अलग-अलग होनी चाहिए, दिखाई जानी चाहिए। इस टेबल में हालांकि अलग-अलग नहीं दिखाई दे रही है। आर्टिकल 110 कहता है कि जितने भी उधार से आपको Income प्राप्त होती है वो भारत की संचित निधि में जमा होगी। तो आर्टिकल 110 का ये कथन है दोस्तों। जो भी हम उधार लेते हैं रिजर्व बैंक के माध्यम से वो जमा होता है संचित निधि में, और अन्य देयताएं जो अदर लाइबिलिटीज यहाँ पर लिखा हुआ है ये, ये जमा होता है लोक लेखा निधि में। तो ये भी ध्यान रखिए कि लोक लेखा निधि की देयताएं और संचित निधि की देयताएं अलग-अलग होती है, हालांकि इनको एक ही जगह पर दिखाया गया है। और इसकी अमाउंट मैं आपको बता देता हूं, इसकी अमाउंट आप ऐसे सीध में जाओगे इस साइड में तो आपको दिखेगी पंद्रह लाख छह हजार आठ सौ बारह करोड़ रुपए। मैं थोड़ा इनको मिटा के आपको फिर दिखाता हूँ, ये जो चीजें हैं इसको हटा देता हूँ। और अब आप देखिए ये बोरोविंग्स और अदर लाइबिलिटीज जो है वो ऐसे जा रही है, ये, ये दिखेगी आपको, और ये अमाउंट आ रही है, ये है पंद्रह लाख छह हजार आठ सौ बारह करोड़ रुपए। और मैंने वीडियो की प्रारंभ में आपसे कहा था कि क्या हम ये कह सकते हैं कि जितना राजकोषीय घाटा सरकार का होता है उतनी ही वैल्यू इन उधारियों की होती है या नहीं होती है। तो सबसे पहले वो मैं कंफर्म करा देता हूं। तो हम इस टेबल में राजकोषीय घाटा ढूंढते हैं और वो आपको दिखेगा ये सोलहवें नंबर पर, यहाँ पर ये लिखा हुआ Fiscal Deficit. इसका मतलब क्या है, ये इसके नीचे ब्रैकेट में, ये मैं बाद में बात करूंगा। तो जो राजकोषीय घाटा है इसकी सीध में आओगे आप, इधर इधर जाओगे तो ये अमाउंट दिख रहा है आपको, ये पंद्रह लाख छह हजार आठ सौ बारह करोड़ रुपए, ये और ये अमाउंट एक दूसरे के बराबर है। इसलिए दोस्तों परीक्षा के हिसाब से आप इस चीज को ध्यान में रखिए कि जो राजकोषीय घाटे का स्तर होता है वो ही दोस्तों बोरोविंग और अदर लाइबिलिटीज का स्तर होता है। हालांकि आपने ये जरूर पढ़ा होगा कि सरकार ने कहा है कि वो 12 लाख करोड़ रुपए का उधार लेगी मार्केट से, इसका मतलब 3 लाख करोड़ रुपए प्लस का जो अमाउंट है वो अदर लाइबिलिटीज से कवर होने की संभावना उनको लग रही है। और ये हमेशा ध्यान रखिए कि राजकोषीय घाटे का कोई स्तर है तो अगर बोरोविंग का स्तर बढ़ेगा तो अदर लाइबिलिटीज का स्तर गिरेगा, या लाइबिलिटीज जो अदर वाली है उनका स्तर बढ़ेगा तो कम बोरोविंग की आपको जरूरत पड़ेगी मार्केट से। तो लेकिन ओवरऑल आप ध्यान रखिए कि बोरोविंग और अदर लाइबिलिटीज दोनों मिलाकर राजकोषीय घाटे के बराबर होती है। ये हमेशा आपको ध्यान रखने वाला एक कॉन्सेप्ट है जो आपको इस video से सीखना है। तो दोस्तों ये पूंजीगत प्राप्तियां कंप्लीट हो गई, आ, मतलब तो वन और फोर हम कंप्लीट कर चुके हैं। इसके बाद टोटल जो रिसीट्स है वो वन प्लस फोर है। इसका मतलब रेवेन्यू रिसीट और कैपिटल रिसीट को जोड़ दोगे तो आपको टोटल रिसीट प्राप्त हो जाएगी। इनको मैं क्लीन कर देता हूं ताकि कोई परेशानी ना हो। तो दोस्तों टोटल रिसीट्स आपकी यहाँ पर आ गई है चौंतीस लाख तिरासी हजार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए की। यहाँ तक आते आते टोटल रिसीट्स खत्म हो जाते हैं। इसके बाद टोटल Expenditure है और टोटल Expenditure 10 प्लस तेरह, ब्रैकेट में लिखा हुआ 10 प्लस तेरह, टोटल रिसीट्स के पीछे वन प्लस फोर, तो वन प्लस फोर करके टोटल रिसीट्स मिल जाता है। टोटल Expenditure 10 प्लस थर्टीन, टेन क्या है यहाँ पर लिखा हुआ है ऑन रेवेन्यू अकाउंट। दो खाते बनते हैं सरकार के, राजस्व खाता होता है, पूंजी खाता होता है। तो जो राजस्व प्रकार की चीजें हैं जैसे राजस्व प्राप्तियां, राजस्व खर्च, वो रेवेन्यू अकाउंट में मेंशन होता है, और पूंजीगत खर्च, पूंजीगत प्राप्तियां कैपिटल अकाउंट में मेंशन होते हैं। अकाउंट एक नाम हो गया, इस तरह से आप समझे इस चीज को। तो इसका मतलब ये हुआ कि total expenditure on revenue account का मतलब क्या हुआ, Revenue Expenditure. चाहे तो आप ऐसे बोलो Expenditure ऑन रेवेन्यू अकाउंट, या फिर आप ऐसे बोलो Revenue Expenditure, एक ही बात है। तो 10 का मतलब है Revenue Expenditure और अगला लिख रहा है 13, तो इसका मतलब हुआ ऑन कैपिटल अकाउंट। इस लैंग्वेज को आप पूरा कैसे पढ़ोगे, total expenditure on capital account, यानी पूंजी खाते पर कुल खर्च। इसको आप यूं भी कह सकते हो पूंजीगत खर्च। इसका मतलब 10 राजस्व खर्च है, 13 पूंजीगत खर्च है, राजस्व और पूंजीगत दोनों को जोड़ देते हो तो आपको मिल जाता है टोटल Expenditure. और मैंने आपको पहले ही कहा कि टोटल Expenditure और टोटल Income, जिसमें उधार भी शामिल है, बराबर होगी एक दूसरे के। तो यहां पर ये टोटल Income और ये टोटल Expenditure एक दूसरे के बराबर हैं। अब आइए घाटे निकालेंगे हम लोग। तो राजस्व घाटा दे रखा है चौदहवें नंबर पर, Revenue Deficit दस माइनस एक, दस माइनस एक, तो दस का मतलब क्या है, total expenditure on revenue account. ये Revenue Expenditure है। Revenue Expenditure में से हम माइनस कर देंगे रेवेन्यू रिसिप्ट, जो राजस्व प्रकार की Income है वो कम रही है तभी तो राजस्व घाटा है। तो राजस्व खर्च को आगे रखेंगे, उसमें से माइनस करेंगे राजस्व Income या राजस्व प्राप्ति, तो हमको मिल जाएगा राजस्व घाटा यहाँ पर। तो ये Revenue Deficit आपको दिख रहा है। आंकड़ों में ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत नहीं, जो पूरी अमाउंट है। ये जो 5.1 आपको नजर आ रहा है ये जीडीपी का प्रतिशत है। भारत में जीडीपी के प्रतिशत के रूप में राजस्व घाटा कितना रहने का अनुमान है 21-22 के लिए? 5.1 प्रतिशत रहने का अनुमान है। इसके बाद एक कॉन्सेप्ट है प्रभावी राजस्व घाटा, Effective Revenue Deficit, चौदह माइनस बारह। इसका सीधा तरीका क्या होता है कि जो राजस्व घाटा होता है उसमें से फिर आपको माइनस करना होता है राज्यों को जो आप संपत्ति निर्माण के लिए अनुदान देते हो वो माइनस करना होता है। देखिए इस टेबल में चौदह, चौदह का मतलब क्या है, यही है Revenue Deficit. इसमें से माइनस करना बारह, बारह क्या लिखा है, grants in aid for creation of capital assets, यानी कि पूंजीगत परिसंपत्तियों के निर्माण के लिए जो ग्रांट्स देता है केंद्र सरकार, उसको माइनस करने पर जो घाटा आता है उसको हम कहते हैं Effective Revenue Deficit. सो चौदह माइनस बारह यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद जो अगला सबसे इंपॉर्टेंट घाटा है वो है Fiscal Deficit. इसको आप ठीक से समझने की कोशिश करिए। Fiscal Deficit टोटल Deficit को दिखाता है और आपको कुल खर्चे सामने रखने होते हैं, राजस्व पूंजीगत सभी प्रकार के कुल खर्चे कितने हैं, उसमें से माइनस करोगे आप ऐसी Income जो कर्ज पैदा नहीं करती। सीधा गणित आप ये ध्यान में रखिए, सारी Income आ जाएगी लेकिन ऐसी Income बाहर हो जाएगी जो हमें कर्ज पैदा कर रही है। और कर्ज इस पूरे पिक्चर में कौन पैदा करता है? बोरोविंग और लाइबिलिटीज, ये पैदा करती है। बस इसको छोड़कर बाकी की जो Income है उसको आप माइनस कर दोगे तो राजकोषीय घाटा प्राप्त हो जाएगा। तो आप इसमें देखिए मित्रों, नौ, नौ माइनस, तो नौ क्या है? टोटल Expenditure, उसमें से माइनस करना one plus five plus six, one क्या है? राजस्व प्राप्तियां पूरी की पूरी माइनस हो जाएगी क्योंकि इनसे कोई कर्जा नहीं होता, ये तो बात हम पहले ही कर चुके हैं। कैपिटल रिसिप्ट्स जो है वो पूरी नहीं कर पाओगे आप, पूरा नहीं माइनस कर सकते क्योंकि इनमें कुछ आइटम, ये वाला जो आइटम है ये नहीं होना चाहिए दोस्तों, इसलिए इन्होंने क्या किया, nine minus one plus five, यानी कि इस, इसको नहीं किया, इसको किया, फाइव को प्लस किया वन में और फिर सिक्स को किया, ये अदर रिसिप्ट्स, ये है विनिवेश और ये रिकवरी ऑफ लोन है, इनसे कर्जा नहीं होता है और इनसे तो बिल्कुल होता ही नहीं है। तो पूंजीगत प्राप्तियों में इन्होंने इसको छोड़ दिया बस। तो जब इसको छोड़ दिया तो उसके बाद जो घाटा निकल रहा है तो बहुत आसान है राजकोषीय घाटा। आप हमेशा ध्यान रखिए कि कुल खर्चों में से आपको माइनस करते चला जाना है। ऐसी आय जो कर्ज नहीं बढ़ाती है सरकार पर, यही राजकोषीय घाटे का कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले 97 में इसको लागू किया गया सुखमोय चक्रवर्ती समिति की सिफारिशों पर। और आगे तो आंकड़े हैं दोस्तों, अगर आप देखना चाहो तो ये यहाँ पर 6.8% जीडीपी का राजकोषीय घाटा है और पंद्रह लाख छह हजार आठ सौ बारह करोड़ रुपए बन रहे हैं। मैं पहले ही दिखा चुका हूं आपको कि ये जो अमाउंट है ये हमें बाजार की उधार से कवर करनी है, क्योंकि उसको हमने Income नहीं माना अभी राजकोषीय घाटे में। जितना गैप आ रहा है राजकोषीय घाटे के रूप में, अब उसको कैसे कवर करेंगे? उसको हम करेंगे बोरोविंग और अदर लाइबिलिटीज के माध्यम से। इसीलिए दोस्तों राजकोषीय घाटे का जितना स्तर होता है पंद्रह लाख छह हजार आठ सौ बारह, उतना ही उधारियों का स्तर होता है। ये पंद्रह लाख छह हजार आठ सौ बारह और ये पंद्रह लाख छह हजार आठ सौ बारह, ये एक दूसरे के बराबर है, हम पहले ही बातचीत कर चुके हैं। इस तरह से दोस्तों आप इन घाटों को प्रैक्टिकली निकाल सकते हो बजटरी डॉक्यूमेंट को सामने रखकर। और एक और घाटा है जिसको हम कहते हैं प्राथमिक घाटा। ये घाटा निकलता है ब्याज को माइनस कर देने से, किसमें से? राजकोषीय घाटे में से। तो राजकोष ये घाटे में से ब्याज माइनस होगा। देखिए पहले इसकी परिभाषा, Primary Deficit, Primary Deficit सोलह माइनस ग्यारह, सोलह क्या है? Fiscal Deficit, ग्यारह क्या है? ढूंढिए ग्यारह क्या है, यहां पर लिखा हुआ है इंटरेस्ट पेमेंट। तो Fiscal Deficit में से इंटरेस्ट पेमेंट आप माइनस कर देते हो तो दोस्तों निकल जाता है प्राथमिक घाटा। इस तरह से ये टेबल्स आप पढ़कर इन संकल्पनाओं को व्यवहारिक रूप से समझ सकते हो बड़े आराम से दोस्तों। तो इस तरह से आप परीक्षा में इस video को अपने लिए उपयोगी बना सकते हो। धन्यवाद मुझे समय देने के लिए। Let us meet in the next video friends. Thank you.